Diagnostic features of pica. So now we will see that वो कौन से ऐसे सिम्टम्स हैं जिनको फर्दर एलाबोरेशन जो है वो उसकी रिक्वायर्ड है और हमें uh, किसी भी uh, बच्चे को पीका डायग्नोज करने के लिए उनको समझना ज़रूरी है। So here we will go. जो फर्स्ट थिंग है जिसमें हम कहते हैं कि ऐसा सब्सटेंस वो एब्जॉर्ब कर रहे हैं जो कि उनकी एज के रेफरेंस में डेवलपमेंटली इनअप्रोप्रिएट है और वो उनके लिए रिक्वायर्ड नहीं है और उसकी जो भी फूड वो इनटेक कर रहे हैं उसकी जो न्यूट्रिशनल वैल्यू है वो एबसेंट है। तो उसके अंदर मोस्टली जो चीज़ें रिपोर्ट की गई हैं जो बच्चे खाते हैं उसमें पेपर है, सोप है, क्लोथ है, हेयर है, इसके साथ साथ वूल है, सॉइल है, चॉक है, स्टार्च है, क्ले है, ऐश है। तो इस किस्म की जो चीज़ें हैं वो बच्चे जो हैं वो आमतौर पर खाते हैं, ठीक है। और इनकी जो उनकी खाने की आप ये समझें कैपेसिटी है वो ऐसे है कि they can eat these things by sitting in a corner and by hiding themselves from other, ठीक है। इसी तरह जब हम यूज़ करते हैं नॉन फूड को तो उसका मतलब हरगिज़ वो वाली चीज़ें नहीं हैं जिनकी न्यूट्रिशनल वैल्यूज़ जो है वो मिनिमम है। अब मिनिमम न्यूट्रिशनल वैल्यूज़ किस में होती है? जिस तरह सोडा वाटर है उसके अंदर जो न्यूट्रिशन वैल्यू है वो बहुत कम है। इसी तरह सर्टन कैंडीज़ हैं जिनके अंदर न्यूट्रिशनल वैल्यू जो है वो बिल्कुल लो है। इसी तरह च्युइंगम है। सो मिनिमल न्यूट्रिशनल कंटेंट जिसके अंदर आता है और अगर वो कोई यूज़ कर रहा है तो वो वो पीका डिसऑर्डर नहीं कहलाएगा। सो, इसी तरह अगर आप देखें तो ये देखा गया है कि जो डेफिशिएंसीज़ हैं जिस तरह विटामिन्स और मिनरल की, जैसे कहा जाता है कि आयरन डेफिशिएंसी या जिंक की डेफिशिएंसी जो है वो उन लोगों में रिपोर्ट की जाती है जो कि पीका को यूज़ करते हैं, ठीक है। लेकिन सर्टन टाइम कोई किसी भी किस्म की बायोलॉजिकल एबनॉर्मेलिटी जो है वो ऑब्ज़र्व नहीं की गई, ठीक है। कुछ केसेस ऐसे हैं जिसमें जो पीका है वो उस वक़्त रिपोर्ट किया गया जिस वक़्त उनको कोई क्लिनिकल कॉम्प्लिकेशंस हो गई, ठीक है, जिस तरह स्टमक का प्रॉब्लम हो गया या इंटेस्टाइन का प्रॉब्लम हो गया या पॉइजनिंग हो गई, ठीक है। यानी अगर किसी ने लेड यूज़ कर लिया है और वो पॉइजनस हो गया और उसकी क्वांटिटी बहुत ज़्यादा हो गई है बॉडी में, तो उस सिचुएशन में जब केस रिपोर्ट हुआ तो पता चला कि the child is like having a problem of pica. तो ये वो चीज़ें हैं जो कि आपने डायग्नोसिस करने के वक्त ज़हन में रखनी है। So important thing is that कि आपको इस बात का पता होना चाहिए कि बच्चे यूजुअली कौन सा ऐसा सब्सटेंस जो है वो यूज़ कर सकते हैं जिसका जो न्यूट्रिशन वैल्यू है वो ज़ीरो है। Thank you.